जाटो कि लासा समापका वेल्ग, आज हम आपको डिजाइन वारी बोर्डर बताएंगे, जो जाखेट में डाल सकते हैं, लेकिस वार्डर में डाल सकते हैं, तो अई शुरू करते हैं, उसका बनाना सबसे पहले हम आपको सलाई बताएंगे, इस में 10 नमबर की सलाई, जैसे आ तो आपको मोटी लेनी पड़ेंगी और आपको जैसे पतली उन है तो आपको जिसे बारा नंबर ग्यारा नंबर ऐसे सलाई लेनी है और यह उन हमारी नोर्मल है नहीं मोटी नहीं पतली तो यह हमने फंदे डाले हैं इसमें 45 बंदे डाले हैं इसमें 45 बंदे डाले हैं और आप सिर्धी साइड में भी इंटि बुनेंगे और इंटि साइड में गव्यों चिक्राइड में आइसे वुनना है ऐसे करके ऐसे बनाना आए-ne थेश्च के दश्च करके ऐसे बना दो सलाईल बनेंगे दो Vegos हजी है अनको है ऐसे हम भून इसये बून के लिख की जाएंगे और सिर्थी साड में तो 2 सलाई हम उल्टी उल्टी बूनते हैं यह देखिए यह हम सेखिक सफी सिता धी निकाल लेए अब हम इसमें सीध्य निकालेंगे तो पहला फंदा हम ऐसे उतारेंगे और फिर हम आगे इसे सीधा सीधा बुनाएंगे अब उल्टी साइड मां उल्टा बुनाएंगे और सीधी साइड मां हम सीधा बुनाएंगे ऐसे सीधा बुनाएंगे तो ये हमाने चार सेलाई निकालेंगे दो ये निकाले हैं चार वे निकालेंगे हम सीधा ही और उल्टी है उल्टी साइड में उल्टा और सीधी साइड में हमें सीधा है वैसे आप कम ज्यादा भी कर सकते हैं आपको गोडर जाए से छोटा पसंद है तो इसमें कम सलाई भी कर सकते हैं तो ऐसे हम सीधे-सीधे चार सलाई करेंगे उसके बाद हम इसमें इसे कैसे डिजाइन करेंगे बताएंगे तो हम ऐसे सीधे-सीधे इसे सीधी साइड में सीधा और उल्टी साइड में उल्टा डिजाइड उल्टा बुनेंगे यह हमारा सीधा है इस साइड में हमारा उल्टा रहेगा तो उल्टी साइड में उल्टा और सीधी साइड में सीधा चार सलाई हमने सीधी साइड में सीधी निकारी है उल्टी साइड में उल्टी निकारी है अब हम इसमें डिजाइन कैसे डालेंगे, एक फंदा अब हमारा सीधा साइड हो गयागी, एक फंदा हम ऐसे उतारेंगे, ऐसे उतारेंगे, और आठ फंदे हम ऐसे पुन लेंगे, यह आठ फंदे हम ऐसे बुन लेंगे, अब हम इसमें ऐसे लेंगे सुई को, सुई को ऐसे लेंगे, और फंदे को ऐसे डालेंगे, और वापेश, ऐसे लियकस फंदे को हम सीधा बुन लेंगे, इसमें डालेंगे, और फिर हम सीधी साइड इसको बुन लेंगे, ऐसे यह देखिए, और दागे को हम ऐसे खैज देंगे, फिर हम आठ फंदे सीधा बुनेंगे, कि यह देखे आठ फंदे हो गए अब हम सुई को ऐसे लेंगे आठ फंदे को इसमें डाल लेंगे और वहाप पिस ऐसे लाएंगे और फिर इसी में डाल के हम इसको सीधा बुन लेंगे इसमें डाल देंगे और फिर हम इसको सीधा बुन लेंगे कि आठके को ऐसे कैस देंगे फिर हम आठ फंदे ऐसे बुन देंगे सीधा सीधा कर दो जगे हो गए हमारा अब हम फिर सुई को ऐसे लेंगे और भंदे को डर लेंगे और वापिस भंदे को लेंगे इसी में वापिस डर लेंगे और फिर हम इसको सिधा हुनाई कर लेंगे पाकी फंदों की तरह हम इसको भी सिधा बुन लेंगे और ऐसे धागे को हम खैज देंगे फिर हम आठ फंदे लेंगे जैसे जितने भी फंदे आपके हैं आपके इसाब से आपकी जाकेट स्वाटर में डालते हैं तो यह आप आठ आठ पर यह डिजाइन डाल सकते हैं आप जैसे छोटे बेबी के बना रहे है तो इस पर चार-चार पर भी डाल सकते हैं कि अख गया दो टालेंगे और इसको डाल लेंगे फंदे को आपकी लाहब के इसे में फंदे भी डालेंगे और इसमें डाल के इसमें फंदे को डाल के और फिर माँ पीस इसको सी दबूल लेंगे और फिर हम इसको खाज देंगे यह हमारा डिजाइन वाला बोडर ऐसे होका यह देखना आपको पड़ा छोटा करना है तो इसमें आप सीधा उल्टा और ज्यादा बना के इसमें और भड़ा सकते हैं आपको कम करना है तो इसमें कम सलाई निकाल के भी इस डिजाइन डाल सकते हैं तो यह हमारा डिजाइन वाला बोडर है आप इसमें जाकिट में बेबी स्वाटर में किसी में भी डाल सकते हैं यह देखे आज का वीडियो आपको पसंद आये तो ला